जब हम विशिष्ट ऊष्माधारिता के बारे में चर्चा कर रहे थे तो हमने ये देखा था कि जो ऊष्मा की मात्रा किसी पदार्थ को दी जाती है वो उसके ताप में वृद्धि करती है। पर ये एक परिकल्पना है और ये परिकल्पना तभी सत्य होगी जब पदार्थ के आयतन में कोई वृद्धि ना हो। पर यह देखा गया है कि ऊष्मा देने से आयतन में भी प्रसार होता है, मतलब पदार्थ फैलने लगती है। और जब पदार्थ फैल रहे हैं, इसका मतलब उनके अणुओं के बीच में जो आकर्षण बल है उसके विरुद्ध कार्य भी किया जा रहा है। तो इसका मतलब जो ऊष्मा हम दे रहे हैं वो उसके ताप में तो वृद्धि कर रहा है, साथ-साथ उसके आयतन में भी प्रसार कर रहा है। लेकिन जब हम ठोस और द्रव की बात करते हैं तो इस प्रसार का मान बहुत ही कम होता है और हम ये मान लेते हैं कि ठोस और द्रव के आयतन नियत ही है, मतलब प्रसार तो हुआ है लेकिन वो एकदम कम होने के कारण हम उसको नगण्य मान लेते हैं और ये मान के चलते हैं जो ऊष्मा हमने दी है वो ठोस और द्रव के ताप में वृद्धि करने के लिए यूज हो रही है, उपयोग हो रही है। इसलिए जब हम ठोस और द्रव की बात करते हैं तो उसमें केवल एक ही प्रकार की विशिष्ट ऊष्माधारिता पाई जाती है। लेकिन जब हम गैस की बात करते हैं तो गैस को आ, की अवस्था को बताने के लिए हमारे पास तीन पैरामीटर होने चाहिए, ताप, दाब और आयतन। और हम ये जानते हैं कि जब हम गैस को ऊष्मा देते हैं तो उसके ताप में वृद्धि तो होती ही है, साथ-साथ उसके आयतन और उसके दाब में भी वृद्धि हो जाती है। और ये भी देखा गया है कि यदि हम आयतन को नियत करके एक निश्चित द्रव्यमान के गैस के ताप को एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाते हैं तो उसमें जो ऊष्मा की मात्रा दी जानी चाहिए उसका मान जब हम निश्चित दाब में रखकर उसी गैस के उसी द्रव्यमान के ताप को एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाते हैं तो इसमें दी जाने वाली ऊष्मा के मान से अलग होती है। मतलब निश्चित दाब पर अलग मान आता है ऊष्मा का, निश्चित आयतन पर अलग मान आता है ऊष्मा का, जबकि वही द्रव्यमान के गैस को ताप को हम एक डिग्री सेल्सियस बढ़ा रहे हैं। तो इसका मतलब यहाँ पर विशिष्ट ऊष्माधारिता एक प्रकार की नहीं होगी, यहाँ पर विशिष्ट ऊष्माधारिता दो प्रकार की होगी, एक स्थिर आयतन पर और एक स्थिर दाब पर। और इसीलिए जब हम गैसों में विशिष्ट ऊष्माधारिता की चर्चा करते हैं तो इसे दो प्रकार में विभाजित कर देते हैं। तो सबसे पहले हम जानेंगे स्थिर आयतन पर गैस की विशिष्ट ऊष्माधारिता। यहाँ पर नाम से समझ में आ रहा है हमको क्या चीज स्थिर रखना है, नियत रखना है, आयतन। और जब आयतन नियत होगा और उस कंडीशन में एक निश्चित द्रव्यमान के गैस को हम ऊष्मा दे रहे हैं तो वो केवल उसके ताप में वृद्धि करता है। और स्थिर आयतन पर गैस की विशिष्ट ऊष्माधारिता को हम सीवी से रिप्रेजेंट करते हैं। ये वी लिखा है, V stands for constant volume. Volume को हम वी से रिप्रेजेंट करते हैं, इसलिए यहाँ पर हमने सी वी से इसको रिप्रेजेंट किया है। यहाँ सी भी आप स्मॉल लेटर में लिखेंगे और उसके नीचे एक छोटा सा इनिशियल डालेंगे और वी से रिप्रेजेंट करेंगे। तो सी वी यहाँ पर स्थिर आयतन पर गैस की विशिष्ट ऊष्माधारिता कहलाती है। और इसका सूत्र देखें तो सी वी बराबर होता है delta Q upon M delta T. जो विशिष्ट ऊष्माधारिता का हमने सूत्र लिखा था ये वही सूत्र है, बस यहाँ पर हम आयतन को नियत रख रहे हैं, इसलिए हम यहाँ पर सीवी से इसे रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अब यहाँ पर भी अगर इसकी परिभाषा देना चाहें हम तो अगर एम को हम इकाई लेते हैं और डेल्टा टी को वो भी इकाई लेते हैं, मतलब ताप में वृद्धि भी इकाई है और जो गैस का द्रव्यमान है वो भी इकाई है, तो उस कंडीशन में हम देखेंगे सीवी बराबर डेल्टा क्यू हो जाएगा। तो किसी भी गैस के स्थिर आयतन पर विशिष्ट ऊष्माधारिता, ऊष्मा की वह मात्रा है जो इकाई द्रव्यमान के गैस के ताप में इकाई डिग्री सेल्सियस की वृद्धि कर दे। तो इस प्रकार हम सीवी को भी डिफाइन कर सकते हैं। और यहाँ से हम देखें तो ये दी गई ऊष्मा की मात्रा होगी डेल्टा क्यू बराबर C V M into delta T. अब अगला है स्थिर दाब पर गैस की विशिष्ट ऊष्माधारिता। इसे हम रिप्रेजेंट करेंगे सी पी से। सी भी स्मॉल लेटर में लिखेंगे और इसके नीचे एक छोटा सा इनिशियल लिखेंगे P. P stands for pressure. यहाँ पर दाब को स्थिर रखना है और जब दाब को स्थिर रखकर किसी भी एक निश्चित द्रव्यमान के गैस को हम ऊष्मा देते हैं तो यह ऊष्मा उस गैस के ताप में वृद्धि करती है, साथ-साथ उसके आयतन में भी प्रसार हो जाता है, वृद्धि हो जाती है। या यूं कहें कि जो दाब के विरुद्ध यहाँ पर कार्य हो रहा है, दाब तो लगाया गया है, दाब स्थिर है, लेकिन जो ऊष्मा दी जा रही है वो ऊष्मा का एक भाग इस दाब के विरुद्ध कार्य करने में भी व्यय हो रहा है। और सीपी का यदि हम सूत्र देखें तो सीपी बराबर होता है delta Q upon M into delta T. और इसे परिभाषित करने के लिए हम एम बराबर भी इकाई लेते हैं, डेल्टा टी बराबर भी इकाई लेते हैं। तो सीपी यानी कि स्थिर दाब पर गैस की विशिष्ट ऊष्माधारिता, ऊष्मा की वह मात्रा है जो किसी भी गैस के इकाई द्रव्यमान के ताप में इकाई वृद्धि कर सके या एक डिग्री सेल्सियस की वृद्धि कर सके। और इस प्रकार हम देखें यहाँ पर जो दी गई ऊष्मा है उसका फॉर्मूला हम देखें तो डेल्टा क्यू बराबर होगा C P M into delta T. अब बच्चों यहाँ पर जब हम गैस की विशिष्ट ऊष्माधारिता के बारे में चर्चा कर रहे हैं तो यहाँ हमने गैस का एक नियत द्रव्यमान लिया है। बच्चों ये भी देखा गया है कि द्रव्यमान नियत हो तो अलग-अलग गैस में अणुओं की संख्या अलग-अलग होगी। अगर डेंस गैस होगा, भारी गैस होगा, उस कंडीशन में हम देखें तो अणुओं की संख्या कम होगी, और रेयरर गैस होगा तो उस समय अणुओं की संख्या अधिक होगी। तो एक ग्राम द्रव्यमान गैस की बात करें तो इसमें अणुओं की संख्या अलग-अलग होती है। तो जब हम गैसों का कैलकुलेशन करते हैं तो जनरली हम गैसों को ग्राम में नहीं, अ, कैलकुलेट करते हैं, बल्कि गैसों को हम मोल में कैल-, कैलकुलेट करते हैं, ताकि उनमें अणुओं की संख्या सेम हो और एक निश्चित कैलकुलेशन पर हम पहुँच सकें और एक, अ, नियत फॉर्मूला हम बना सकें। इसलिए जब भी गैसों को हम रिप्रेजेंट करेंगे तो अधिकतर हम उसको मोल में लेते हैं। और मोल के बारे में मैंने आपसे पहले ही चर्चा की, एक मोल यदि गैस लेते हैं तो उसमें एवोगेड्रो संख्या के पार्टिकल्स होते हैं, यानी 6.023 into ten to the power 23 particles उसमें मौजूद होंगे। इसलिए चाहे आप ऑक्सीजन ले रहे हैं, नाइट्रोजन ले रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड ले रहे हैं, आप डेंस गैस ले रहे हैं, रेयरर गैस ले रहे हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। यदि आप एक मोल गैस की बात कर रहे हैं मतलब उसमें नंबर ऑफ पार्टिकल्स सेम होंगे। तो यहाँ पर कैलकुलेशन करने में आसानी होती है, दो गैसों के बीच में जो कॉन्सेप्ट है उसको कंपेयर करने में आसानी होती है। इसलिए हम जनरली गैसों के लिए मोल कॉन्सेप्ट को इस्तेमाल करते हैं। और इसीलिए यहाँ पर जो हमने विशिष्ट ऊष्माधारिता का कॉन्सेप्ट लिया है उसे हम मोलार विशिष्ट ऊष्माधारिता के रूप में भी, अ, पढ़ते हैं, जानते हैं। तो आइए बच्चों देखते हैं कि किसी भी गैस की मोलार विशिष्ट ऊष्माधारिता क्या होती है। ये भी दो प्रकार की होगी, एक स्थिर आयतन पर होगी और एक स्थिर दाब पर होगी। बस फर्क यहाँ पर है कि आपने जो नियत द्रव्यमान का गैस लिया था, एक निश्चित द्रव्यमान का गैस लिया था, उसके स्थान पर आपको एक मोल गैस लेना है। और उस समय जब हम, अ, ऊष्मा की मात्रा देंगे उस गैस को तो यह उसके ताप में वृद्धि करेगी। और यह ताप में वृद्धि दो प्रकार से हो सकती है, एक स्थिर आयतन पर होगा और दूसरा स्थिर दाब पर। तो पहला हम देखते हैं स्थिर आयतन पर गैस की मोलर विशिष्ट ऊष्माधारिता। यहाँ नाम से समझ में आ रहा है क्या स्थिर रहेगा, आयतन स्थिर रहेगा। और इस, अ, मोलर विशिष्ट ऊष्माधारिता को हम सी वी से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। विशिष्ट ऊष्माधारिता नियत आयतन पर भी हमने सी वी से रिप्रेजेंट किया था, पर वहां पर जो सी था वो स्मॉल लेटर था और यहाँ पर जो सी हमने लिया है वो कैपिटल लेटर सी है। तो कैपिटल लेटर सी और नीचे आप एक इनिशियल लिखेंगे V stands for volume. अब इसका सूत्र देखें तो ये होगा delta Q upon N into delta T. यहाँ पर एन मोलों की संख्या है, वहां पर हमने एम लिखा था जब हम विशिष्ट ऊष्माधारिता के बारे में चर्चा कर रहे थे। एम मतलब कोई भी निश्चित द्रव्यमान का गैस था और यहाँ एन बोल रहे हैं, एन मतलब मोलों की संख्या है। अब सीवी को यदि परिभाषित करना हो तो n बराबर वन लेंगे, यानी कि एक मोल गैस लेंगे और उसके ताप में कितनी वृद्धि करनी है, इकाई वृद्धि करनी है। तो इस प्रकार सीवी बराबर हो जाएगा डेल्टा क्यू, यानी कि किसी भी गैस की स्थिर आयतन पर मोलार विशिष्ट ऊष्माधारिता उस ऊष्मा के मान के बराबर होती है जो किसी भी एक मोल गैस के ताप में इकाई वृद्धि कर सके। और इस प्रकार हम देखें तो दी गई ऊष्मा का सूत्र हो जाएगा डेल्टा क्यू बराबर C V into N into delta T. यदि हम गैस के अणुभार यानी कि मॉलिक्यूलर वेट को कैपिटल एम से दर्शाते हैं तो बच्चों सी वी बराबर होता है एम इंटू सी वी, यानी कि मोलार विशिष्ट ऊष्माधारिता स्थिर आयतन पर बराबर होती है अणुभार इंटू स्थिर आयतन पर गैस की विशिष्ट ऊष्माधारिता के। और ये संबंध आपको याद रखना है बच्चों, क्योंकि जब आ, कभी न्यूमेरिकल क्वेश्चंस आते हैं तो इस प्रकार हमको कन्वर्शन करने के लिए इस सूत्र की आवश्यकता होती है। अब इसी में अगले प्रकार की विशिष्ट ऊष्माधारिता है स्थिर दाब पर गैस की मोलर विशिष्ट ऊष्माधारिता। इसे हम रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल लेटर सी और नीचे इनिशियल लिखेंगे P। P stands for pressure. यहाँ पर कांस्टेंट प्रेशर पर हमको मोलार विशिष्ट ऊष्माधारिता ज्ञात करनी है और इसका सूत्र होता है सीपी बराबर delta Q upon N delta T. और यदि इस सूत्र में भी एन बराबर वन लें, डेल्टा टी बराबर भी इकाई लें, तो किसी भी गैस की स्थिर दाब पर मोलार विशिष्ट ऊष्माधारिता ऊष्मा की वह मात्रा होगी जो एक मोल के गैस के ताप में इकाई वृद्धि कर सके। और यहाँ पर दी गई ऊष्मा का फॉर्मूला होगा डेल्टा क्यू बराबर C P into N into delta T. और बच्चों जो मोलर विशिष्ट ऊष्माधारिता और विशिष्ट ऊष्माधारिता उसमें भी अगर हम संबंध देखें तो यहाँ पर हम गैस के अणुभार से गुणा करेंगे, मतलब ये जो संबंध है उसमें गैस का अणुभार भी आ जाएगा। तो हम लिखेंगे Cp बराबर m इंटू सी पी, जहाँ कैपिटल लेटर Cp molar विशिष्ट ऊष्माधारिता है स्थिर दाब पर, m gas का अणुभार है, मॉलिक्यूलर वेट है, और Cp स्थिर दाब पर गैस की विशिष्ट ऊष्माधारिता है। तो ये संबंध है आ, मोलर विशिष्ट ऊष्माधारिता और ऊष्माधारिता के बीच में।
जैसे कि पहले भी हमने नियत आयतन में भी इसी प्रकार का सूत्र देखा था। तो ये छोटे-छोटे सूत्र बच्चों हमको हमेशा अपने दिमाग में बैठा के रखने हैं। एक्चुअली ये कॉन्सेप्ट है, जब हम मॉलिक्यूलर वेट को विशिष्ट ऊष्माधारिता से गुणा कर देते हैं तो वो मोलर विशिष्ट ऊष्मा धारिता का सूत्र बन जाता है। तो इस प्रकार बच्चों हमने किसी भी गैस के लिए स्थिर दाब और स्थिर आयतन दोनों ही स्थिति में मोलर विशिष्ट ऊष्माधारिता का सूत्र देखा, उसके कॉन्सेप्ट को समझा। अब ये बताइए कि सीपी और सीवी दोनों में से किसका मान अधिक होता है, इन दोनों में कौन सी राशि बड़ी है? एक्चुअली जब हम विशिष्ट ऊष्माधारिता के बारे में चर्चा करते हैं तो हम यही कहते हैं कि ये दी गई ऊष्मा की मात्रा है, मतलब ये दोनों ही तो ऊष्मा की मात्रा है, तो दोनों ही स्थिति में किसमें ऊष्मा की मात्रा अधिक देनी होती है? जिसमें ऊष्मा की मात्रा अधिक देनी होगी मतलब वह मान बड़ा होगा। अब बात करते हैं हम स्थिर आयतन पर मोलार विशिष्ट ऊष्माधारिता की, यानी सीपी की। जब आयतन स्थिर रहेगा और आप ऊष्मा दे रहे हैं एक मोल गैस को, तो वो सीधे उसके ताप में वृद्धि करेगा, और यही तो हम कहते हैं उसके ताप में वृद्धि होनी चाहिए, और तो ये सीधे उसके ताप में ही वृद्धि कर रहा है। तो जितनी ऊष्मा हम दे रहे हैं गैस को, वो सीधे ताप में वृद्धि करने के लिए व्यय हो रही है। लेकिन जब दाब स्थिर हो जाता है, उस समय जब आप ऊष्मा देते हैं तो ये ताप में वृद्धि करता है, तो कुछ भाग ताप में वृद्धि करने में व्यय होता है और कुछ भाग इस नियत दाब के विरुद्ध कार्य करने में व्यय होता है, क्योंकि अब इस स्थिति में आयतन में प्रसार होगा, अणु एक दूसरे से दूर दूर जाएँगे। इसका मतलब यहाँ पर आकर्षण बल के विरुद्ध ही कार्य करना पड़ रहा है, इस दबाव के विरुद्ध कार्य करना पड़ रहा है, तो कुछ भाग जो है वो, आ, कार्य करने में भी व्यय हो जाता है। अब दोनों ही स्थिति को हम कंपेयर करें तो दूसरी स्थिति में दी गई ऊष्मा की मात्रा अधिक होगी, क्योंकि यहाँ पे दो प्रकार से कार्य हो रहा है, एक तो ताप में वृद्धि हो रही है और दूसरा, अ, उसके आयतन में भी प्रसार हो रहा है। तो दूसरी स्थिति में दी गई ऊष्मा की मात्रा अधिक होगी और इसीलिए सीपी का मान सीवी की तुलना में अधिक होता है। और ये सीपी और सीवी का जो अंतर है वो एक नियत राशि होती है, और हम यहाँ से देखें तो सीपी माइनस सीवी बराबर होता है आर, जहाँ आर यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट है, सार्वत्रिक गैस नियतांक, यानी कि एक नियत राशि है।
और ये जो समीकरण आपको दिख रहा है C P minus C V equal to R, इस समीकरण को हम एक स्पेशल नाम से पुकारते हैं, इसे हम मेयर का सूत्र कहते हैं। बच्चों, ये मेयर्स इक्वेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट इक्वेशन है। ये आपको फिजिक्स में भी देखने को मिलेगा और आप केमिस्ट्री में भी मेयर्स का इक्वेशन पढ़ेंगे। इनफैक्ट केमिस्ट्री में तो आप ये मेयर का इक्वेशन डिराइव भी करेंगे कि C P minus C V बराबर आर कैसे होता है। तो फिलहाल बस आप यहाँ पर मेयर का सूत्र याद रखिए और इस कॉन्सेप्ट को समझिए कि सी पी का मान सी वी से हमेशा ग्रेटर होता है। बच्चों, प्रयोगशाला में हम ढेर सारे प्रयोग करते हैं। कभी हम दो केमिकल्स को एक दूसरे में मिला देते हैं और देखते हैं कि इस प्रक्रिया में ऊष्मा उत्सर्जित हो रही है, निकल रही है। कभी हम देखते हैं कोई फिजिकल चेंज हो रहा है, उस कंडीशन में भी ऊष्मा उत्सर्जित हो रही है, मतलब बाहर निकल रही है। और ये जो ऊष्मा की मात्रा निकल रही है, कभी हमको प्रयोगों में इसके मान को कैलकुलेट करने की भी आवश्यकता होती है। तो इसको कैलकुलेट करने के लिए एक विशेष उपकरण होता है और इस उपकरण को हम कैलोरीमीटर के नाम से जानते हैं। हिंदी में हम इसे कैलोरी मापी कहते हैं। बच्चों, ये उपकरण कैसे दिखता है, आइए इसके बारे में हम चर्चा करते हैं। इस कैलोरी मापी से प्रैक्टिकल भी आपके कोर्स में बच्चों, तो जब आप फिजिक्स के लैब में जाएंगे तो आप अपने लैब में इस कैलोरी मापी को ज़रूर देखिएगा। ये जो कैलोरी मापी होता है, एक्चुअली ये एक तांबे का पात्र होता है और ये तांबे के पात्र को बाहर से पॉलिश कर देते हैं, शाइनिंग कर देते हैं इसमें, ताकि रेडिएशन की वजह से अंदर से ना तो ऊष्मा विकिरण के द्वारा बाहर निकले और ना ही बाहर की ऊष्मा अंदर जाए। मतलब जो ऊष्मा की मात्रा इस ताप, म, पात्र में है वो नियत बनी रहे। साथ ही ये जो बेलनाकार पात्र है उसे तांबे का क्यों बनाया जाता है? क्योंकि तांबे की स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी का मान बहुत ही कम होता है। इसका मान 0.095 कैलोरी प्रति ग्राम प्रति डिग्री सेल्सियस होता है और इसीलिए इसको बहुत कम ऊष्मा देने पर भी इसके ताप में वृद्धि हो जाती है। बच्चों, इस, अ, कॉन्सेप्ट के बारे में हमने पहले भी खूब चर्चा की है कि जिस पदार्थ की विशिष्ट ऊष्मा का मान अधिक होता है वो देर से गर्म होता है और देर से ठंडा होता है, और जिसका मान कम होता है वो जल्दी गर्म होता है और जल्दी ठंडा भी हो जाता है। तो यह तांबे की विशिष्ट ऊष्माधारिता का मान कम है, इसका मतलब इसको कम ऊष्मा देने पर ही इसके ताप में वृद्धि हो जाएगी। पर इसका उपयोग कहाँ होगा? क्योंकि जो, अ, मिक्सचर हम लेंगे इस पात्र के अंदर, उसका ताप हमको ज्ञात करना है। एक्चुअली इस कैलोरी मापी में हम मिक्सचर्स के ताप को ज्ञात करते हैं। मतलब हमने एक डिफरेंट टेम्परेचर में एक सब्सटेंस लिया है और दूसरा सब्सटेंस हमने अलग टेम्परेचर में लिया है। जब हम इन दोनों को मिक्स करेंगे तो ऊष्मा प्रवाहित होगी उच्च ताप वाले पदार्थ से निम्न ताप वाली पदार्थ की ओर। और कब तक ये प्रवाह होगा? जब तक दोनों के ताप बराबर ना हो जाए। तो सेम ऐसे ही यहाँ पर भी हमने दो अलग-अलग द्रव लिए हैं या फिर हमने मिक्सचर लिया एक ठोस या द्रव का, और उसको जब हम मिक्स करते हैं तो इनके ताप में परिवर्तन होता है और ये, ये दोनों एक निश्चित ताप पर आ जाते हैं। जिसका ताप अधिक है उसका कम हो जाता है, जिसका कम है उसका अधिक हो जाता है, और ये एक इक्विलिब्रियम टेम्परेचर पर आ जाते हैं। इसी इक्विलिब्रियम टेम्परेचर को हम इस कैलोरी मापी की सहायता से कैलकुलेट करते हैं। अब जैसे ही इस सिलेंडर के अंदर हम इस मिक्सचर को डालते हैं, किसी भी द्रव को डालते हैं जिसका ताप हमको कैलकुलेट करना है, तो इसमें से ऊष्मा जो है वो तांबे की ओर प्रवाहित होगी। तांबे का विशिष्ट ऊष्माधारिता का मान कम है, इसलिए ये कम ऊष्मा लेके ही अपने ताप को बढ़ा देगा और ये द्रव का ताप और तांबे का ताप बराबर हो जाएगा। अब द्रव और तांबे का ताप यदि बराबर हो जाता है तो अब द्रव में से ऊष्मा तांबे की ओर प्रवाहित नहीं होगी, क्योंकि जब दोनों के ताप बराबर होते हैं तो ऊष्मा का प्रवाह रुक जाता है और इसीलिए ही हम तांबे का इस्तेमाल करते हैं ताकि ज़्यादा ऊष्मा उस द्रव के अंदर से बाहर प्रवाहित ना हो। तांबे के पात्र के कारण ही ये प्रवाह जल्दी रुक जाता है। यदि हम किसी और धातु का पात्र लेते तो ज़्यादा ऊष्मा की मात्रा उस द्रव से निकल जाती और इसके कारण उस द्रव का ताप भी को शायद हो सकता है चेंज हो जाता। तो इसी एक्यूरेसी को बनाए रखने के लिए हम तांबे के पात्र का इस्तेमाल करते हैं। साथ ही इस तांबे के पात्र के अंदर जो हमने मिक्सचर लिया, द्रव लिया है, उसके ताप को एक समान रखने के लिए हम उसे लगातार हिलाते रहते हैं। यदि हम ओपन करके उसे हिलाएंगे तो बहुत सारी ऊष्मा वातावरण में भी प्रवाहित हो जाएगी, इसलिए हम इसे ढक कर हिलाते हैं और इसीलिए हम एक इसमें स्टीरर का इस्तेमाल करते हैं जो इस प्रकार की आकृति का होता है, जिसको एक छिद्र के जरिए यहाँ पर इस तांबे के पात्र के अंदर डाला जाता है। और ये स्टीयरर भी तांबे का होता है, क्योंकि तांबे का एक विशेष गुण अभी हमने जाना, तो ये स्टीयरर भी इस तांबे का ही बनाया जाता है। अब ये जो बेलनाकार तांबे का पात्र है वो लकड़ी के बक्से के अंदर रखा जाता है। हम जानते हैं लकड़ी भी कुचालक है और साथ ही ये लकड़ी के बक्से के अंदर हम कोई कुचालक पदार्थ भी रख देते हैं, जैसे रुई होगा या कुशन होगा, ताकि मैक्सिमम हीट लॉस को हम रोक सकें, जितनी ऊष्मा है उसको इस लकड़ी के अंदर बचाया जा सके।
अब नहीं, आ, ये जो कुशन है वो चालन और संवहन के द्वारा जो भी हीट का लॉस हो रहा है उसको, अ, रोकती है। और इस पूरे बक्से को एक लकड़ी के ढक्कन से ही ढक दिया जाता है क्योंकि लकड़ी कुचालक होता है। अब यहाँ पर इस ढक्कन में दो छिद्र होते हैं, एक छिद्र की सहायता से हम उसके अंदर स्टीयरर डाल देते हैं और दूसरे छिद्र की सहायता से हम थर्मामीटर डालते हैं जिसका बल्ब जो है वो इस द्रव के अंदर डूबा होता है ताकि हम इस द्रव के ताप को नोट कर सकें। और स्टीयरर की सहायता से लगातार इस द्रव को अंदर हिलाते रहते हैं ताकि वो एक कांस्टेंट टेम्परेचर को मेंटेन कर सके। और इस प्रकार कैलोरी मापी की सहायता से हम ताप को मेजर कर सकते हैं। अभी कैलोरी मापी किस सिद्धांत पर कार्य करता है? ये कैलोरीमीटर मिश्रण के नियम के सिद्धांत पर कार्य करता है। अब ये मिश्रण का नियम क्या होता है? यदि हम दो अलग-अलग ताप वाली वस्तु को एक दूसरे के संपर्क में लाते हैं तो जिस वस्तु का ताप अधिक है उसमें से ऊष्मा उस वस्तु तक प्रवाहित होती है जिसका ताप कम है। और ये प्रवाह कब तक होता है? जब तक दोनों का ताप बराबर ना हो जाए। और इस प्रक्रिया में मान लीजिए चालन, संवहन और विकिरण के कारण कोई भी ऊष्मा का क्षय नहीं हो रहा है तो उच्च ताप वाली वस्तु से दी गई ऊष्मा निम्न ताप वाली वस्तु द्वारा ली गई ऊष्मा के बराबर होगी और यही मिश्रण का नियम है। तो ये जो कैलोरी मापी भी है ये मिश्रण के नियम के आधार पर ही कार्य करता है। चलिए देखते हैं बच्चों, ये मिश्रण के नियम का गणितीय रूप क्या है। इसके लिए हमने दो अलग-अलग पदार्थ लिए हैं। मान लीजिए पदार्थ ए, इसका द्रव्यमान m1 है और इसका ताप T1 है और इसकी विशिष्ट ऊष्माधारिता मान लीजिए S1 है। और हमने एक दूसरा पदार्थ लिया है, इसका द्रव्यमान m2 लेते हैं, इसका ताप T2 लेते हैं और इसकी विशिष्ट ऊष्माधारिता हम S2 से रिप्रेजेंट करते हैं। अब इन दोनों को हम संपर्क में लाएंगे। मान लीजिए वस्तु ए का ताप अधिक है और वस्तु बी का ताप कम है, तो वस्तु ए से ऊष्मा दी जाएगी, वस्तु बी के द्वारा ऊष्मा ली जाएगी। अब जो वस्तु ए द्वारा दी गई ऊष्मा का मान होगा Q1 बराबर M1 S1, ताप में परिवर्तन कहते हैं हम लोग, जो दी गई ऊष्मा है वो ताप में परिवर्तन करती है। अब जब ए और बी को एक दूसरे के संपर्क में लाया जाएगा तो वस्तु ए से ऊष्मा प्रवाहित होकर वस्तु बी में प्रवेश करेगी। इसका मतलब ए द्वारा ऊष्मा दी जाएगी और बी द्वारा ऊष्मा ली जाएगी। ये ऊष्मा का प्रवाह कब तक चलेगा? जब तक दोनों ही वस्तुओं का ताप समान न हो जाए। मान लीजिए टी वो साम्य ताप है, जहां पर अब ए और बी दोनों अब इक्विलिब्रियम पोजीशन पे आ गए हैं और इस स्थिति को हम ऊष्मीय संतुलन की स्थिति कहते हैं और जो ताप यहाँ पर है उसे हम साम्य ताप कहेंगे। अब इस ताप को हम टी लेते हैं, तो वस्तु ए द्वारा दी गई ऊष्मा, इसको हम इस प्रकार लिख सकते हैं Q1 बराबर M1 S1, यहाँ ताप में परिवर्तन लिखना है तो यहाँ हम लिखेंगे T1 minus T, क्योंकि T1 उच्च ताप है और धीरे से वस्तु ए के ताप में कमी आएगी और ये जो T ताप हमने लिया है साम्य ताप, ये इस वस्तु के ताप से कम ही होगा। तो जब परिवर्तन निकालते हैं तो उच्च ताप माइनस निम्न ताप करते हैं, इसलिए हमने T1 minus T लिया है। अब वस्तु B के द्वारा ली गई ऊष्मा का समीकरण देखते हैं, ये हो जाएगा Q2 बराबर M2 S2 into ताप में परिवर्तन। अब यहाँ पर ताप में परिवर्तन को हम लोग T माइनस टी टू लिखेंगे, जहाँ T2 B का ताप था और मिक्सचर के बाद, मिश्रण के बाद या यूं कहें दोनों के संपर्क में आने के बाद ताप कितना हुआ T। तो ये मिक्सचर में आने के बाद हम देखेंगे कि B वस्तु का ताप बढ़ जाएगा, तो जो साम्य ताप होगा इस B वस्तु के ताप से अधिक होगा, इसलिए हम लोग अब लिखेंगे T माइनस टी टू। यहीं पे जनरली कंफ्यूज हो जाते हैं, ऊपर हमने T1 one माइनस टी लिखा और यहाँ T माइनस टी टू क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर हमको परिवर्तन चाहिए और परिवर्तन निकालने के लिए हम लोग उच्च ताप वाले से निम्न ताप को घटाते हैं, तो यहाँ पर हमने वही किया है। अब मिश्रण का नियम क्या कहता है, अगर कोई क्षय नहीं हो रहा है विकिरण, चालन, संवहन द्वारा, यहाँ पे कोई भी प्रक्रिया हो रही होगी लेकिन यहाँ पे ऊष्मा का क्षय नहीं हो रहा है, उस कंडीशन में ए द्वारा जितनी ऊष्मा दी जा रही है वस्तु बी के द्वारा उतनी ऊष्मा ली जाएगी, इसलिए दोनों इक्वेशंस को हम इक्वेट कर देते हैं, यानी कि Q1 बराबर Q2 करेंगे तो ये हो जाएगा M1 S1 T1 minus T equal to M two S two T minus T two. और इस समीकरण के द्वारा हम आ, इसमें से अज्ञात राशि को पता कर सकते हैं। अब देखते हैं यहाँ पर जो m1 है, m2 है, t है, T1 है, T2 है, ये तो प्रयोग द्वारा ज्ञात किए जा सकते हैं। अब बची दो राशियां S1 और S2, जिसमें से S1 पदार्थ A की विशिष्ट ऊष्मा है और S2 पदार्थ B की विशिष्ट ऊष्मा है। जब हम प्रयोग करते हैं तो इसमें से एक पदार्थ की विशिष्ट ऊष्मा हमें ज्ञात होती है और दूसरे पदार्थ की विशिष्ट ऊष्मा को हमें ज्ञात करना होता है। तो यहाँ से अगर दोनों में से कोई भी एक हमें ज्ञात हो, मान लीजिए S1 ज्ञात है तो हम S2 को ज्ञात कर सकते हैं और अगर S2 ज्ञात है तो उसकी सहायता से हम S1 को ज्ञात कर सकते हैं। तो कैलोरीमीटर इसी समीकरण के आधार पर कार्य करता है और जब कैलोरी कैलोरीमीटर यूज़ करके हम प्रैक्टिकल करते हैं और गणना करते हैं तो इसी प्रकार के सूत्र का इस्तेमाल करते हैं। बच्चों, अभी तक हमने जितने भी कॉन्सेप्ट ऊष्मा से जुड़े हुए पढ़े उसमें हमने देखा कि यह ऊष्मा ताप में वृद्धि कर रही है।
अब यदि ताप में वृद्धि ना हो तो पदार्थ की अवस्था में परिवर्तन होना शुरू हो जाता है। बच्चों, हम जानते हैं कि द्रव्य की यानी मैटर की, पदार्थ की तीन अवस्थाएँ होती हैं, ठोस, सॉलिड, द्रव, लिक्विड, गैस। तो जब ताप नियत हो जाता है तो उस कंडीशन में अवस्था में परिवर्तन होना शुरू हो जाता है और इसे ही हम अवस्था परिवर्तन के नाम से जानते हैं, यानी कि चेंजिंग स्टेट। अब ये अवस्था परिवर्तन इन तीनों में किस प्रकार होगा, इसको समझने के लिए हम एक साइक्लिक ऑर्डर ले लेते हैं। मान लीजिए हम ठोस, द्रव और गैस को एक साइकिल द्वारा रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो ये परिवर्तन ठोस का द्रव में हो सकता है, इसके विपरीत द्रव का ठोस में भी होता है, द्रव का गैस में होता है, गैस का द्रव में भी हो सकता है। साथ ही यहाँ देखें तो गैस का ठोस में होगा और ठोस का गैस में भी होगा। तो इस प्रकार पदार्थ की एक अवस्था जो है वो दूसरे अवस्था के रूप में परिवर्तित भी हो सकती है। तो आइए देखते हैं ये अवस्था परिवर्तन किन किन रूप में होता है। तो सबसे पहले हम स्टडी करेंगे ठोस से द्रव में परिवर्तन। ठोस से द्रव में परिवर्तन की प्रक्रिया को हम गलन कहते हैं या पिघलना कहते हैं, और एक निश्चित ताप पर ही यह प्रक्रिया होती है और इस निश्चित ताप को हम गलनांक कहते हैं। गलनांक यानी कि मेल्टिंग पॉइंट। बच्चों, आपने देखा होगा कि बर्फ को ऊष्मा दी जाने पर वो पिघलने लगती है। अब ये गलनांक कितना होगा, मतलब बर्फ जो है वो द्रव में, लिक्विड में कन्वर्ट होगी, ये टेम्परेचर कितना होगा, इसको जानने के लिए हमने इस प्रयोग को कैलोरीमीटर की सहायता से किया। कैलोरीमीटर के अंदर हमने कुछ बर्फ के टुकड़े रख दिए। अब ये जो बर्फ के टुकड़े वाला पात्र था वो एक निश्चित ताप वाले ऊष्मक में रख दिया, मतलब उसका एक निश्चित ताप रख दिया। अब धीरे-धीरे क्या होगा, ये बर्फ पिघलने लगेगी। अब इस कैलोरीमीटर के अंदर हमने थर्मामीटर तो डाला ही था। थर्मामीटर से हम लगातार हर एक-एक मिनट के बाद ताप को नोट करते रहेंगे और जब हमने ताप को हर एक-एक मिनट के बाद नोट किया और देखा कि जब तक पूरी बर्फ द्रव में पिघल गई तब तक इसका ताप 0 डिग्री सेल्सियस ही था। तो 0 डिग्री सेल्सियस पर यहाँ पर दोनों अवस्थाएँ मौजूद थी, बर्फ भी था और पिघल के ये द्रव में भी कन्वर्ट हो रहा था। तो जो डी 0 डिग्री सेल्सियस है, यानी यह नियत ताप, इसमें बर्फ द्रव में चेंज हुआ, पानी में कन्वर्ट हुआ, तो यह ताप कहलाता है गलनांक। और इस निश्चित ताप पर द्रव और ठोस ये दोनों ही अवस्थाएँ ऊष्मीय संतुलन की स्थिति में रहेंगी, क्योंकि यहाँ पर दोनों का ताप एक समान है, इसलिए हम कहते हैं कि ये दोनों ही ऊष्मीय संतुलन की स्थिति में होंगे।
तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जब हम किसी पदार्थ को ऊष्मा देना प्रारंभ करते हैं तो सबसे पहले तो उसके ताप में वृद्धि होती है और जब ताप में वृद्धि नियत हो जाए उस कंडीशन में अवस्था में परिवर्तन हो जाता है और एक नियत ताप पे जब पदार्थ एक अवस्था से दूसरे अवस्था में पहुंच जाता है तो इस नियत ताप का एक स्पेशल नाम होता है। और फिलहाल इस स्थिति में जब ठोस से द्रव में कन्वर्ट हो रहा है तो इसे हम मेल्टिंग पॉइंट यानी कि गलनांक के नाम से जानते हैं। तो ज़ीरो डिग्री बर्फ के लिए गलनांक कहलाता है और इस गलनांक का मान दाब पर भी निर्भर करता है। ये जो ज़ीरो डिग्री सेल्सियस गलनांक की बात कर रहे हैं हम बर्फ के पानी में कन्वर्ट होने की, ये वायुमंडलीय दाब पर है। लेकिन यदि दाब के मान को परिवर्तित कर दिया जाए तो ये गलनांक का मान भी चेंज हो जाता है। तो चलिए इसको समझने के लिए हम एक एक्टिविटी करते हैं। बच्चों, इस एक्टिविटी के साथ-साथ मैं आपको कुछ क्वेश्चंस पूछूंगी। आप इस क्वेश्चंस के आंसर अपने आप से सोचते रहिए। फिर इस एक्टिविटी को पूरा देखने के बाद हम इस क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। यहाँ पर हमें क्या दिख रहा है? हमने एक बर्फ की सीली ली है और इस बर्फ की सीली को हमने दो ऊर्ध्वाधर सपोर्ट पर खड़ा कर दिया है। अब एक तार लिया है और उस तार के दोनों छोर में हमने समान भार लटका दिया है और इस तार को हमने सीली के दोनों ओर से पार कर दिया है। अब बताइए क्या होगा? हमने इसमें लटका दिया, भार दोनों तरफ समान है और हमने बीचों बीच इस भार को लटकाया है। अब आप सोचिए कि क्या होगा यहाँ पे, क्या प्रक्रिया होगी। तो सबसे पहले तो दिमाग में आपके यही आया होगा कि बर्फ धीरे-धीरे पिघल जाएगी। ऐसा ही होगा, बर्फ पिघलेगी। बर्फ के पिघलने से क्या होगा? इस रस्सी के दोनों छोर पर बराबर भार लटके हुए हैं तो ये बर्फ पर दबाव भी डाल रही है। अब इस दबाव के कारण हम देखेंगे कि ये रस्सी नीचे की ओर आएगी। अब सोचिए, जब ये जो तार है, रस्सी मतलब यहाँ पर जो तार लिया हमने वो धातु की तार ली है, मतलब मजबूत तार ली है। अब ये धातु की तार क्या इस बर्फ की सीली को काट पाएगी? क्योंकि जैसे जैसे बर्फ पिघलते जाएगा ये कमजोर होते जाएगा, मतलब इसकी जो विड्थ है वो कम होते जाएगी। तो क्या ये जो धातु के तार है जिसमें दोनों ओर बराबर वजन लटके हैं, ये बर्फ को दो टुकड़ों में बांट देगा? आइए थोड़ा देर देखते हैं क्या होता है। तब तक आप सोचते रहिए, आप सोच रहे होंगे कुछ ना कुछ। हम देखते हैं कि बर्फ पिघलती जा रही है, पिघलती जा रही है और ये क्या, ये रस्सी, ये धातु की तार इस बर्फ के बीचों बीच नीचे गिर गई। मतलब इसने बर्फ के बीच में अपना मार्ग बना लिया। तो चलिए देखते हैं ये बर्फ दो भागों में बट गई होगी।
पर ये क्या, ये बर्फ तो अभी भी एक ही टुकड़े में है, ये दो भागों में विभाजित नहीं हुई। क्या आपने ऐसा सोचा था? आपने जरूर ऐसा सोचा होगा कि बर्फ दो टुकड़ों में बट गई होगी, और जब आपने इस धातु की तार को वजन सहित नीचे गिरते देखा तब आप निश्चित रूप से अनुमान लगा लिए होंगे कि ये बर्फ दो टुकड़ों में बट गई होगी। लेकिन यहाँ पर दाब का प्रभाव पड़ता है गलनांक पर। यहाँ पर ठोस और द्रव दोनों एक ही ताप पर मौजूद होंगे। अब हम यहाँ देख रहे हैं कि तार का हिस्सा जो बर्फ को टच कर रहा है, मतलब वो बर्फ पर दबाव डाल रहा है, दबाव के कारण दाब बढ़ते जाएगा तो इसका मेल्टिंग पॉइंट घट जाएगा और इसलिए वहां की बर्फ जल्दी पिघलने शुरू हो जाएगी। लेकिन तार के ऊपर के हिस्से में जो पानी बन चुका है, अब वहां पर कोई भी दबाव नहीं है। तार के नीचे हिस्सा ही बर्फ पर दबाव डाल रहा है, लेकिन तार का ऊपर हिस्सा दबाव नहीं डाल रहा है। इसका मतलब यहाँ पर अब भी वह पानी उस बर्फ के साथ ऊष्मीय संतुलन की अवस्था में है। यानी कि अगर वो वातावरण की बात कर रहे हैं, एटमॉस्फेरिक प्रेशर में ही रखा गया है, तो 0 डिग्री सेल्सियस पे ही होगा और इसलिए वह पानी फिर बर्फ के रूप में जम जाएगा। और जैसे जैसे ये तार नीचे की ओर आते जाएगी, नीचे का हिस्सा दबाव डालते जाएगा और पिघलते जाएगा, नीचे आते जाएगा। लेकिन ऊपर के हिस्से की बात करें तार के, तो ऊपर पिघला हुआ पानी ऊपर पहुंचेगा, फिर ये बर्फ के संपर्क में आएगा, ये ऊष्मीय संतुलन में आएगा और ये फिर जमने लगेगा। और इस प्रकार दोबारा यहाँ पर बर्फ जमना शुरू हो जाता है, ना कि पूरी बर्फ एक साथ पिघल के टूट जाती है। और इस प्रक्रिया को हम एक स्पेशल नाम भी देते हैं, हम इसे पुनर्हिमायन भी कहते हैं और इंग्लिश में इसे हम आइस रिजोल्यूशंस कहते हैं। और इसी प्रक्रिया में हम देखेंगे कि ये बर्फ जो है एक सॉलिड, एक ही टुकड़े के रूप में रहती है, ना कि ये दो भागों में विभाजित होती है। तो इस प्रकार आपने देखा कि दाब का प्रभाव मेल्टिंग पॉइंट पर पड़ता है। और इसका उपयोग कहाँ करते हैं हम? बच्चों, आपने स्केटिंग देखा है? इस स्केटिंग में या तो कोई गाड़ी रहती है जो बर्फ के ऊपर चलती है, या फिर हम स्केट शू पहनकर स्केटिंग करते हैं। और आप देखे होंगे कि जो स्केटिंग करने वाले वो बड़ी आसानी से इस बर्फ पर स्केट कर लेते हैं, फिसल जाते हैं, क्योंकि जब स्केट शू के द्वारा बर्फ पर दबाव डाला जाता है तो उस दबाव के कारण उसका गलनांक कम हो जाता है, उसकी मेल्टिंग पॉइंट डिक्रीज हो जाती है और इसलिए उतना हिस्सा पिघलना शुरू हो जाता है, यानी कि पानी बनना शुरू हो जाता है, द्रव में कन्वर्ट होना शुरू होता है। और अब ये द्रव, अ, स्केटिंग शू और बर्फ के बीच में स्नेह का काम करता है, लुब्रिकेशन का काम करता है और इसके कारण ही जो, अ, करतब दिखाने वाले हैं वो आसानी से इसमें फिसल पाते हैं और मनमोहक करतब दिखाते हैं। बच्चों, इस अवस्था परिवर्तन में हमने ठोस का द्रव में परिवर्तन देखा। ऐसे ही द्रव का भी ठोस में परिवर्तन होता है और इस विपरीत प्रक्रिया को हम फ्रीजिंग कहते हैं। जब कोई लिक्विड सॉलिड में कन्वर्ट होती है तो इस प्रक्रिया को फ्रीजिंग या फ्यूजन के नाम से जानते हैं और जिस नियत ताप पर यह प्रक्रिया होती है उसे हम फ्रीजिंग पॉइंट कहते हैं, यानी कि हिमांक बिंदु। और इस प्रकार हम देखें कि वायुमंडलीय दाब पर लिक्विड के ठोस में चेंज होने का जो नियत ताप है यानी कि हिमांक, वो भी 0 डिग्री सेल्सियस रहता है। और इसी वायुमंडलीय दाब पर ठोस के द्रव बनने का जो नियत ताप रहता है वो भी 0 डिग्री सेल्सियस रहता है। यानी कि वायुमंडलीय दाब पर ठोस से द्रव हो, में कन्वर्ट होना और द्रव से ठोस में कन्वर्ट होना, इन दोनों ही प्रक्रियाओं में हम देखें तो फ्रीजिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट दोनों के मान समान होते हैं। अब हम अगला अवस्था परिवर्तन देखते हैं, द्रव का गैस में परिवर्तन। जब हम द्रव को गर्म करते हैं, उसे ऊष्मा देते हैं, तो उसके ताप में वृद्धि होती है। फिर हमने देखा है कि एक ताप आने पर यह द्रव उबलने लगता है, खौलने लगता है, उसके बाद इसके ताप में वृद्धि नहीं होती। और इस नियत ताप पर अब ताप चेंज नहीं होगा, इस नियत ताप पर अब द्रव जो है वो गैस में कन्वर्ट होने लगता है और इसी नियत ताप जिसमें द्रव गैस में कन्वर्ट होने लगता है इसे हम क्वथनांक कहते हैं, यानी कि बॉइलिंग पॉइंट। और इस प्रक्रिया को हम क्वथन कहते हैं, यानी कि बॉइलिंग। बच्चों, हम जल के लिए बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री सेल्सियस कहते हैं। इसका मतलब क्या है? इस स्थिर ताप पर यानी कि 100 डिग्री सेल्सियस पर पानी गैस में कन्वर्ट होना प्रारंभ कर देता है। यानी इस 100 डिग्री सेल्सियस पर द्रव और गैस दोनों ही ऊष्मीय संतुलन की अवस्था में होते हैं। और ये बॉइलिंग पॉइंट क्वथनांक का मान ये दाब पर निर्भर करता है। यदि हम 100 डिग्री सेल्सियस जल के लिए बॉइलिंग पॉइंट कहते हैं तो यह बॉइलिंग पॉइंट एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे ही होता है, वायुमंडलीय दाब पर ही होता है। यदि हम दाब के मान को बढ़ाते हैं या घटाते हैं तो ये बॉइलिंग पॉइंट के मान में भी परिवर्तन हो जाता है। तो आइए एक एक्टिविटी करते हैं और देखते हैं कि बॉइलिंग पॉइंट के मान पर दाब का क्या प्रभाव होता है। इसके लिए हमने एक राउंड बॉटम फ्लास्क लिया है और इस फ्लास्क के दो तिहाई हिस्से पर हमने पानी भर दिया है और इस प्रकार व्यवस्था की है कि इस राउंड बॉटम फ्लास्क को हम इस स्टैंड के जरिए खड़ा कर दिए हैं और इसे गर्म करने की व्यवस्था की है। हम देख रहे हैं इस फ्लास्क के नेक में, ओपनिंग में हमने कॉर्क लगा दिया है और इस कॉर्क में दो छेद किए हैं। एक से हमने थर्मामीटर अंदर डाला है और इस प्रकार डाला है कि ये थर्मामीटर जल को टच कर सके।
अब जो दूसरा छिद्र है उसमें हमने एक नली लगा दी है और इस नली में भी कॉर्क लगा दिया है ताकि हम नली से निकलने वाले गैस को कंट्रोल कर सकें। अब जब हम गर्म करते हैं, मतलब इस राउंड बॉटम फ्लास्क को हीट कर रहे हैं, ऊष्मा दे रहे हैं, उस समय क्या होगा? जैसे ही हम इसको ऊष्मा देते जाते हैं इसके ताप में वृद्धि होती है और अगर हम थर्मामीटर को देखें तो इसके ताप में वृद्धि होगी। जहां ये पानी उबलने लगता है, खौलने लग रहा है, उस स्थिति में यदि हम थर्मामीटर के टेम्परेचर को नोट करें तो ये कितना होगा? वही जो इस जल का बॉइलिंग पॉइंट है, यानी कि 100 डिग्री सेल्सियस। अब 100 डिग्री सेल्सियस पे आकर इस थर्मामीटर में जो इंक्रीज हो रहा था वो रुक जाएगा, क्योंकि यह वो नियत ताप है जिसमें कि लिक्विड अब गैस स्टेट में चेंज हो रहा है, यानी कि ये जो जल है वो भाप में कन्वर्ट होगा। अभी ये जो भाप है वो इस नली के द्वारा बाहर जा रही थी। यूँ कह सकते हैं कि अभी ये जो प्रक्रिया हो रही थी ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर के अंदर में ही हो रही थी, इसलिए यहाँ पर बॉइलिंग पॉइंट का मान 100 डिग्री सेल्सियस है। अब हम इस प्रकार व्यवस्था करते हैं कि इस नली में कॉर्क को बंद कर देते हैं, मतलब जो भाप अभी यहाँ बना है उसको हमने पैक कर दिया इस राउंड बॉटम फ्लास्क में। अब जब भाप इसमें पैक हो जाएगा तो ये भाप जो है दबाव डालेगा और यूं कह सकते हैं इस राउंड बॉटम फ्लास्क के अंदर दाब इंक्रीज हो जाएगा। उस कंडीशन में बताइए इस थर्मामीटर में क्या प्रभाव पड़ेगा, मतलब ताप में क्या प्रभाव पड़ेगा? तो जब हम इस थर्मामीटर को देखें तो इसमें भी ताप बढ़ जाएगा। उबलने की प्रक्रिया यहाँ पर भी जारी है, लेकिन अब ताप और बढ़ गया। पहले 100 डिग्री सेल्सियस में ये जल बॉईल हो रहा था, लेकिन अब दाब बढ़ाने पर बॉइलिंग पॉइंट भी इंक्रीज हो गया। इसका मतलब दाब बढ़ाने से ताप में भी, यानी कि इसके बॉइलिंग पॉइंट में भी वृद्धि हो जाती है। अब चलिए हम अब दाब को घटाकर देखते हैं। इसके लिए हमने इस राउंड बॉटम फ्लास्क को इस तरह से उल्टा कर दिया है और इसके ऊपर हम पानी डाल देते हैं। पानी डालने से क्या होगा? अब ये जो भाप है वो द्रव में कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि जब इसका टेम्परेचर गिरेगा तो भाप जो है वो द्रव में कन्वर्ट होना शुरू होगा, यानी कि अब जो भाप की वजह से दाब था वो कम हो जाएगा। और इस कंडीशन में बताइए थर्मामीटर में क्या प्रभाव पड़ेगा, यानी कि ताप में क्या प्रभाव पड़ेगा? तो यहां से हम देखें तो इस थर्मामीटर का ताप भी गिर गया।
इस स्थिति में इस राउंड बॉटम फ्लास्क के अंदर पानी अभी भी उबल रहा है, लेकिन यह बॉइलिंग अब कम ताप में हो रही है। और इस तरह से हम कह सकते हैं कि दाब घटाने से बॉइलिंग पॉइंट भी डिक्रीज हो जाता है। तो इस तरह से बच्चों हमने दाब के प्रभाव बॉइलिंग पॉइंट के ऊपर देखा। अब बताइए इसका उपयोग हम कहाँ करते हैं? अपने किचन में, प्रेशर कुकर में। प्रेशर कुकर एक ऐसा उपकरण है जो स्टीम प्रेशर से काम करता है। हम ढक्कन लगा देते हैं, सीटी लगा देते हैं उसमें, और उसके अंदर जो स्टीम होती है उसको हम रोक लेते हैं। अब बताइए, हमने इसके अंदर कोई फूड मटेरियल डाला है, पानी डाला है, इसे पका रहे हैं। जब पानी को ऐसे खुले पतीले में पकाया जाता है तो उसमें 100 डिग्री सेल्सियस में उबाल आ जाता है, मतलब पानी उबलना शुरू हो जाता है, खौलना शुरू हो जाता है, मतलब वो पानी द्रव से भाप में कन्वर्ट होना शुरू हो जाता है। लेकिन अब इस प्रेशर कुकर के अंदर हमने दबाव को बढ़ा दिया, तो अब इस पानी का बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज हो जाएगा। और आ, ये देखा गया है कि प्रेशर कुकर के अंदर जो पानी का बॉइलिंग पॉइंट है वो 100 से बढ़कर 120 या तो 125 डिग्री सेल्सियस हो जाता है। इसका मतलब अब बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज हो गया, तो इसके अंदर जो भी फूड मटेरियल होंगे वो अच्छी तरह से पक जाते हैं। और इसीलिए आपने देखा होगा कि प्रेशर कुकर का इस्तेमाल करके हम दाल को अच्छी तरह से गला सकते हैं। और इसके विपरीत यदि हम चर्चा करें पहाड़ी जगहों की, जब हम ऊंचाई में रहते हैं तो ऊंचाई में वायुमंडलीय दाब घट जाता है, एयर प्रेशर कम हो जाता है, और इसीलिए पहाड़ी क्षेत्र में खुले पतीले में खाना बनाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है, क्योंकि इस एरिया में दाब कम होने के कारण जल का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो भी घट जाता है, और बॉइलिंग पॉइंट घट जाएगा तो वो कम ताप में ही द्रव से भाप में कन्वर्ट होना शुरू हो जाता है, और इसीलिए यहाँ पर भोजन पक नहीं पाता, बल्कि सीधे जो पानी है वो भाप में कन्वर्ट होना शुरू हो जाता है। इसलिए पहाड़ी क्षेत्र में लोग दालों का इस्तेमाल नहीं करते, क्योंकि दाल पकाना उनके लिए बहुत ही मुश्किल काम होता है। बच्चों, कभी आपने किसी को व्यंग्यात्मक रूप से ये बोलते हुए सुना होगा कि तुम्हारी दाल यहाँ नहीं गलने वाली। ये दाल नहीं गलने वाली वास्तव में हिंदी का एक मुहावरा है, लेकिन अब समझ में आया कि दाल नहीं गल रही है, इसका मतलब वहाँ पर कितनी मेहनत की आवश्यकता होती है। तो पहाड़ी क्षेत्र में ऐसा ही होता है, वहाँ कितनी भी मेहनत कर लो, यानी कितनी भी ऊष्मा दे दो, वहाँ दाब कम होने के कारण उनकी दाल नहीं गलती। अभी हमने द्रव अवस्था से गैस अवस्था में परिवर्तन देखा और इसे हम क्वथन के नाम से जानते हैं। पर द्रव का वाष्प में परिवर्तन, इस प्रक्रिया को हम वाष्पन कहते हैं। गैस और वाष्प में फर्क होता है। वाष्प यानी वेपर्स यानी कि ड्रॉपलेट्स में कन्वर्ट होना।
क्वथन और वाष्पन, ये दोनों प्रक्रिया में फर्क है। क्वथन की प्रक्रिया एक नियत ताप पर होती है, एक निश्चित ताप पर होती है, जबकि वाष्पन की प्रक्रिया प्रत्येक ताप में हो सकती है। यानी कि द्रव का वाष्प में कन्वर्ट होना ये किसी भी ताप पर हो सकता है। इसका एक उदाहरण है, यदि आप एक कपड़े को अगर फैलाकर सुखा देते हैं, हम देखते हैं कि धीरे से उसमें जो पानी है वो अपने आप गायब हो जाता है, यानी कि कपड़ा ड्राई हो जाता है, सूख जाता है, यानी उसमें जो पानी था, द्रव था, वो वाष्प में कन्वर्ट हो गया। और ऐसा नहीं कि आप केवल धूप में इस कपड़े को सुखाएँ तो ही ये सूखेगा, आप घर के अंदर शेड में भी डाल देते हैं इस कपड़े को तो भी ये सूख जाता है, क्योंकि यहाँ पर होती है वाष्पन की प्रक्रिया और ये किसी भी ताप पर हो सकती है। ऐसे ही आप किसी फैले हुए पात्र में किसी द्रव को भर देते हैं, हम देखते हैं कि धीरे-धीरे वो द्रव कम होने लगता है। अब द्रव कम होने लग रहा है, वह ऐसा पात्र तो नहीं है जो कि एब्जॉर्ब करता होगा। मान लीजिए हमने मेटालिक पात्र लिया है, कोई ग्लास का लिया है, कोई प्लास्टिक का लिया है, उसमें द्रव कैसे कम हो जाता है? क्योंकि यहाँ पर भी वाष्पन की प्रक्रिया होती है और ये द्रव धीरे-धीरे वाष्प में कन्वर्ट हो जाता है। अब बताइए इसका उपयोग हम कहाँ करते हैं? अपने किचन में ही। घर में जो हम पानी को ठंडा करने के लिए मटका इस्तेमाल करते हैं मिट्टी का, वहाँ पर भी वाष्पन की ही प्रक्रिया होती है। अब इस मटके के अंदर रखा हुआ जल ठंडा कैसे हो जाता है? बच्चों, ये जो मिट्टी का पॉट होता है मटका, इसमें छोटे-छोटे छिद्र होते हैं और जब हम इस मटके में पानी भरते हैं तो इस छोटे-छोटे छिद्र से पानी रिसकर बाहर आ जाता है और जैसे ये सतह पर आता है तो यहाँ वाष्पन की प्रक्रिया होती है और वाष्पन की प्रक्रिया के लिए आवश्यक ऊष्मा इस घड़े के अंदर भरे जल से ही प्राप्त होती है। मतलब अब जो घड़े के अंदर का जल है उसमें से ऊष्मा ली जाएगी और इसीलिए वो घड़े के अंदर का जल ठंडा हो जाता है। तो इस प्रकार हमने देखा कि वाष्पन की प्रक्रिया यानी कि द्रव का वाष्प में बदलना और बॉइलिंग की प्रक्रिया, क्वथन की प्रक्रिया यानी द्रव का गैस में परिवर्तित होना, इन दोनों में अंतर है। तो चलिए एक सारणी के जरिए इन दोनों में अंतर स्पष्ट करते हैं।
वाष्पन, क्वथन, यह एक धीमी क्रिया है, यह एक तीव्र क्रिया है। वाष्पन प्रत्येक ताप पर होता है, क्वथन एक निश्चित ताप पर यानी कि क्वथनांक पर होता है। यह क्रिया द्रव के स्वतंत्र तल पर ही होती है। यह क्रिया संपूर्ण द्रव में होती है। वाष्पन में द्रव का ताप कम हो जाता है, क्वथन में द्रव का ताप नियत रहता है।
तो इस प्रकार बच्चों हमने अलग-अलग द्रव अवस्था को देखा और इसको हम साथ-साथ अपने दैनिक जीवन में उपयोग के साथ रिलेट करके पढ़ते भी जा रहे हैं ताकि आप इसके एप्लीकेशन को समझ सकें। और इन्हीं दोनों अवस्थाओं के बीच में विपरीत अवस्था परिवर्तन भी होता है, यानी गैस अवस्था से द्रव अवस्था में भी परिवर्तन होता है और इस प्रक्रिया को हम द्रवीकरण कहते हैं। इंग्लिश में हम इसे कंडेंसेशन के नाम से जानते हैं। अब अगला अवस्था में परिवर्तन देखते हैं हम, ठोस से गैस अवस्था में परिवर्तन। बच्चों, हम साधारणतः ये जानते हैं कि ठोस में जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो एकदम क्लोजली पैक्ड होते हैं और लिक्विड्स में थोड़े दूर-दूर होते हैं और गैस में बहुत दूर-दूर होते हैं। और जब हम किसी ठोस को ऊष्मा देते हैं तो उसके अणुओं में ऊष्मीय ऊर्जा आ जाती है, जिसके कारण वो वाइब्रेट होने लगते हैं, अपने जगह से गति करने लगते हैं और एक दूसरे के बीच में जो आकर्षण बल है उसके विरुद्ध वो एक दूसरे से दूर जाने लगते हैं। अब अणु एक दूसरे से दूर जा रहे हैं, उस कंडीशन में उसकी अवस्था में परिवर्तन होगा। दूर पहुँच गए यानी कि अब वो लिक्विड अवस्था में आ जाते हैं। उसके बाद इस लिक्विड स्टेट को द्रव अवस्था को हम ऊष्मा देते हैं, इसके अणु और दूर हो जाते हैं, मतलब अब वो गैस अवस्था में परिवर्तित हो रहे हैं। तो जब हम सॉलिड को ऊष्मा देते हैं तो वो लिक्विड में कन्वर्ट होता है, लिक्विड को देते हैं तो वो गैस में कन्वर्ट होता है। पर इसके अलावा ऐसी प्रक्रिया भी है जिसमें ठोस डायरेक्टली गैस में कन्वर्ट हो जाता है बिना लिक्विड अवस्था के, जैसे यहाँ हम देख रहे हैं। और इस प्रक्रिया को हम कहते हैं सब्लिमेशन, मतलब सीधा ठोस का गैस या अवस्था में परिवर्तन, ये कहलाता है सब्लिमेशन और इसे हम हिंदी में कहते हैं ऊर्ध्वपातन। और ये सब्लिमेशन की प्रक्रिया ड्राई आइस यानी कि शुष्क बर्फ में होती है। एक्चुअली ये जो ड्राई आइस है ये ठोस कार्बन डाइऑक्साइड है। कार्बन डाइऑक्साइड जो कि गैसीय अवस्था में मौजूद होता है, लेकिन यहाँ जब सब्लिमेशन की प्रक्रिया होती है तो ये जो, अ, कार्बन डाइऑक्साइड है वो ठोसी अवस्था में भी पाया जाता है। यहाँ पे ठोस और गैस दोनों ही ऊष्मीय संतुलन की स्थिति में होते हैं और ये ठोस कार्बन डाइऑक्साइड एक ड्राई आइस का रूप ले लेता है। आप इसे देखेंगे तो एक ठोस के रूप में होगा जिसमें से गैस बाहर निकल रही होती है। यह प्रक्रिया आयोडीन में भी होती है। साथ ही इस सब्लिमेशन की विपरीत प्रक्रिया भी होती है। और जिस प्रकार ठोस अवस्था सीधे गैसीय अवस्था में परिवर्तित हो सकती है, वैसे ही गैस अवस्था से भी ठोस अवस्था में डायरेक्ट परिवर्तन संभव है। और इस प्रक्रिया को हम कहते हैं तुषार का बनना और इंग्लिश में इसे हम होयर फ्रॉस्ट के नाम से जानते हैं। तो इस प्रकार बच्चों हमने पदार्थ की तीनों अवस्थाओं में परिवर्तन के अलग-अलग रूपों को देखा और इनके विभिन्न कॉन्सेप्ट को अपने डेली लाइफ एग्जाम्पल से समझने का भी प्रयास किया। अभी हमने ये तीन स्थिति में दो विभिन्न अवस्थाओं में परिवर्तन को देखा और इस प्रक्रिया को हम किस नाम से पुकारते हैं ये भी जाना, और साथ-साथ इसमें जो एक नियत ताप था उसे भी हम एक स्पेशल नाम से जानते हैं। इन सब के बारे में हमने चर्चा की, पर इस पूरे प्रक्रिया में ऊष्मा की मात्रा दी जाती है जिससे कि उसके अवस्था में परिवर्तन होता है, एक अवस्था से दूसरे अवस्था में परिवर्तन हो जाता है। इस ऊष्मा को भी हम एक स्पेशल नाम से जानते हैं, इसे हम गुप्त ऊष्मा कहते हैं और इंग्लिश में लेटेंट हीट के नाम से जानते हैं, और इसीलिए गुप्त ऊष्मा को हम कैपिटल लेटर एल से प्रदर्शित करते हैं। वैसे बच्चों, हम पदार्थ की एक अवस्था से दूसरे अवस्था में परिवर्तन के लिए यहाँ पर कह रहे थे कि ऊष्मा दी जा रही है, जो कि इसके ताप में वृद्धि नहीं कर रही है, केवल अवस्था में परिवर्तन कर रही है। तो जब हम ठोस की बात करते हैं तो ठोस में अणु पास-पास होते हैं, द्रव में अणु थोड़े दूर-दूर होते हैं और गैस में अणु और बहुत दूर-दूर होते हैं। तो जब हम ऊष्मा देते हैं ठोस में तो ये ऊष्मीय ऊर्जा को प्राप्त करके वाइब्रेट होने लगते हैं और जो इनके बल में आक-, जो इनके बीच में आकर्षण बल कार्य करता है उसके विरुद्ध ये एक दूसरे से दूर हो जाते हैं। अब ये लिक्विड अवस्था में आ जाते हैं और लिक्विड अवस्था को जब ऊष्मा दी जाती है तो ये गैसीय अवस्था में जाते हैं, क्योंकि इसके अणु अब और दूर-दूर हो जाते हैं। लेकिन यदि इसके विपरीत इनमें से ऊष्मा ली जाए तो रिवर्स प्रक्रिया भी होती है। तो कहते तो हम ज़रूर हैं और बुक में भी इसी तरह से लिखा रहता है कि दी गई ऊष्मा की मात्रा, दी गई ऊष्मा की मात्रा, बार-बार हम यही शब्द इस्तेमाल भी करते आ रहे हैं। लेकिन बच्चों, यहाँ पर जब भी हमने फॉर्मूला लिखा है तो हमने डेल्टा क्यू लिखा है। डेल्टा का मतलब होता है परिवर्तन, तो ये दी गई ऊष्मा की मात्रा नहीं होती, ये ली गई ऊष्मा की मात्रा भी हो सकती है। यदि प्रोसेस को रिवर्स करना है, जब हम, अ, ठोस से द्रव में अवस्था में आ रहे थे तो हम ऊष्मा की मात्रा देंगे, लेकिन जब द्रव से ठोस में आएंगे तो ऊष्मा की मात्रा ली जाएगी। तो इसलिए यहाँ पर ऊष्मा दी भी जा सकती है और ली भी जा सकती है। भले हम बोलचाल में ऊष्मा दी गई कह रहे हैं, लेकिन प्रोसेस रिवर्स होगा तो ऊष्मा ली भी जाएगी। तो बच्चों, लेटेंट हीट को हम इस प्रकार सूत्र के रूप में लिखते हैं, L बराबर डेल्टा क्यू अपॉन एम।
यदि हम ऊष्मा दे रहे हैं किसी प्रक्रिया में तो ऊष्मा ले भी सकते हैं, इसलिए यहाँ पर हमने डेल्टा क्यू लिखा है। यदि हमने पदार्थ के द्रव्यमान को इकाई लिया है, एकांक लिया है, उस कंडीशन में L बराबर डेल्टा क्यू होगा। तो गुप्त ऊष्मा किसी भी पदार्थ की ऊष्मा की वह मात्रा है जो उसके ताप में वृद्धि किए बिना ही उसके अवस्था में परिवर्तन कर दे। और इस गुप्त ऊष्मा का यदि हम मात्रक देखें तो एसआई पद्धति में ये जूल प्रति केजी होगा और सीजीएस पद्धति में कैलोरी प्रति ग्राम होगा। इसका विमीय सूत्र देखें तो ऊष्मा का विमीय सूत्र हम लिखते हैं M L square T minus two और द्रव्यमान के लिए हम लिखते हैं एम। तो इस प्रकार गुप्त ऊष्मा का विमीय सूत्र होगा M zero L square T minus two. अब बच्चों, पदार्थ की तीन अवस्थाएं हैं और किन्हीं भी दो के बीच में अवस्था परिवर्तन होता है और ये तीन तरीके से हो सकता है। तो ये गुप्त ऊष्मा भी तीन प्रकार की होती है। एक latent heat of sublimation, latent heat of vaporisation और लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन। पर हमारे बुक में केवल लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन और लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन ही दिया गया है। तो हम ये सोचते हैं कि केवल दो ही प्रकार के ही गुप्त ऊष्मा होगी। एक्चुअली बच्चों, इस चैप्टर में हम द्रव्य के ऊपर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं और द्रव या तो ठोस में कन्वर्ट होगा या तो गैस में कन्वर्ट होगा और इसलिए यहाँ पर दो ही प्रकार की गुप्त ऊष्मा हो सकती है। तो आ, आ, हमारे बुक में इस चैप्टर में केवल दो ही प्रकार की दी गई है, पर तीसरे प्रकार की भी गुप्त ऊष्मा है जिसे हम लेटेंट हीट ऑफ सब्लिमेशन कहते हैं। मतलब यह जो लेटेंट हीट ऑफ सब्लिमेशन है, यानी कि ऊर्ध्वपातन पर गुप्त ऊष्मा, वो तब हम इस्तेमाल करते हैं जब पदार्थ ठोस से सीधे गैस में कन्वर्ट हो रहा है। मतलब ठोस और गैस अवस्था के बीच में परिवर्तन करने के लिए जो ऊष्मा की मात्रा दी जाएगी एकांक द्रव्यमान के पदार्थ को, तो वह ऊष्मा कहलाती है ऊर्ध्वपातन की गुप्त ऊष्मा। अब हम स्पेसिफिकली बात करते हैं द्रव अवस्था के लिए। मतलब अब पदार्थ द्रव और ठोस अवस्था में परिवर्तन कर सकता है या द्रव और गैस अवस्था में परिवर्तन कर सकता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ठोस और द्रव अवस्था में परिवर्तन की। जब ठोस द्रव अवस्था में परिवर्तन करता है तो हम इस प्रक्रिया को कहते हैं गलन, और यह गलन की प्रक्रिया एक निश्चित ताप पर होती है और इस ताप को हम कहते हैं गलनांक। और बच्चों, किसी भी कॉन्सेप्ट की परिभाषा को हम आसानी से याद कर लेते हैं, पर जो परिभाषा हम दे रहे हैं उसका एक्चुअल मीनिंग क्या होता है। यदि मैं एक स्टेटमेंट यूज करती हूँ कि बर्फ की गलन की गुप्त ऊष्मा अगर सीजीएस पद्धति में ले रहे हैं तो 80 कैलोरी प्रति ग्राम होती है और एसआई मात्रक में यदि ले रहे हैं तो ये three point three three into ten to the power five joule प्रति केजी होती है। तो ये जो कथन लिखा गया है बर्फ की गलन की गुप्त ऊष्मा, इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब ये है कि यदि हमने एकांक द्रव्यमान का बर्फ लिया है, मान लीजिए एक केजी बर्फ लिया है, अब इसे हमें इसके गलनांक पर यानी कि ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पर पानी में कन्वर्ट करना है तो इसे ऊष्मा देनी होगी। यहाँ पर पानी भी उसी ताप पर ही होगा, यानी कि इस बर्फ के गलनांक पर ही होगा, तो जो पानी बनेगा वो भी ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पर ही होगा। तो इस समय इसे जो ऊष्मा की मात्रा दी जा रही है उसका मान 3.33 point three three into ten to the power five joule प्रति केजी ही होगा। तो इस प्रकार हम किसी भी पदार्थ की गुप्त ऊष्मा का मान देख के ये अंदाजा लगा सकते हैं कि उसकी अवस्था में परिवर्तन के लिए कितनी ऊष्मा की आवश्यकता होगी। तो चलिए इसी आधार पर मुझे ये बताइए कि हमने एक किलोग्राम बर्फ लिया था ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पर और यहाँ पर गलन की प्रक्रिया हुई और ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पर ही पानी का निर्माण हुआ, मतलब बर्फ अब ठोस अवस्था से द्रव अवस्था में आ गया। अब इन दोनों ही अवस्थाओं में किस अवस्था के अणुओं की स्थितिज ऊर्जा अधिक होगी? हमको ऐसा लगता है कि दोनों तो ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पर ही हैं, तो दोनों की स्थितिज ऊर्जा बराबर होनी चाहिए, पर ठोस से द्रव में कन्वर्ट होने के लिए यहाँ पर ताप दोनों में ज़ीरो डिग्री सेल्सियस है, मतलब ताप यदि नियत है तो उस समय जो हम उसमें ऊष्मा दे रहे हैं वह ऊष्मा गुप्त ऊष्मा कहलाती है और बर्फ को द्रव में कन्वर्ट करने के लिए कुछ निश्चित मात्रा की ऊष्मा ज़रूर दी गई होगी। अब यह जो निश्चित मात्रा की ऊष्मा दी गई है ये ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पर बने द्रव के अणुओं में स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो जाएगी और इस प्रकार हम कह सकते हैं कि ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पर बर्फ के अणुओं की स्थितिज ऊर्जा और जल के अणुओं की स्थितिज ऊर्जा को यदि हम कंपेयर करें तो जल के अणुओं की स्थितिज ऊर्जा अधिक होगी। अब हम अगले प्रकार की गुप्त ऊष्मा देखते हैं, जब द्रव वाष्प में कन्वर्ट होता है और यह प्रक्रिया क्वथनांक पर होती है, तो इस समय एकांक द्रव्यमान के पदार्थ को दी गई ऊष्मा की मात्रा लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन कहलाती है, यानी कि वाष्पन की गुप्त ऊष्मा। यहाँ पर पदार्थ द्रव से गैस स्टेट में चेंज हो रहा है, या यूँ कहें कि वाष्प में चेंज हो रहा है, और ये प्रक्रिया उसके बॉइलिंग पॉइंट में हो रही है और यह ताप नियत है। केवल अवस्था में परिवर्तन के लिए ही ऊष्मा इस्तेमाल हो रही है और यही ऊष्मा लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन कहलाती है। यदि हम कहते हैं कि भाप की गुप्त ऊष्मा 536 कैलोरी प्रति ग्राम है और ऐसा ही मात्रक में 22.6 into ten to the power five joule प्रति केजी है, तो इस कथन का क्या मतलब होता है? इसका मतलब है कि हमने एक केजी जल लिया है और इसके क्वथनांक यानी कि 100 डिग्री सेल्सियस पर इतनी ऊष्मा दी गई है कि ये भाप में कन्वर्ट हो जाए। तो ये जो भाप है इसका ताप भी 100 डिग्री सेल्सियस ही होगा, क्योंकि जब अवस्था में परिवर्तन होता है तो ताप नियत रहता है। यानी 100 डिग्री सेल्सियस पर अब जल भी है और 100 डिग्री सेल्सियस पर भाप भी है। और उस समय इस प्रक्रिया में दी गई ऊष्मा की मात्रा 22.6 into ten to the power five joule प्रति केजी होगी। और इसीलिए ही हम देखें कि 100 डिग्री सेल्सियस पर यदि जल लेते हैं और 100 डिग्री सेल्सियस पर भाप लेते हैं तो भाप से जलना ज़्यादा खतरनाक होता है, क्योंकि इस प्रक्रिया में जल भाप में कब कन्वर्ट हुआ? जब उसमें 22.6 into ten to the power five joule ऊष्मा दी गई। तो अब 100 डिग्री सेल्सियस पर जो भाप बना है उसमें इतनी ऊर्जा आ चुकी है और यही ऊर्जा अब कार्य करेगी। और जब इस 100 डिग्री सेल्सियस के भाप से कोई जलता है तो वो बहुत ज़्यादा ही कष्टप्रद होता है। जल एक ऐसा पदार्थ है जो तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है, यानी कि बर्फ के रूप में भी होता है ठोस, जल यानी कि द्रव के रूप में होता है और भाप यानी कि वो गैस के रूप में भी होता है। तो एक अवस्था से दूसरे अवस्था में परिवर्तन के लिए इसमें ऊष्मा दी जाती है, जिसके कारण इसके ताप में परिवर्तन होता है और साथ-साथ इसके अवस्था में भी परिवर्तन होता है। जब ताप में परिवर्तन होता है तो वो एक ही अवस्था में रहता है, लेकिन जब ताप में परिवर्तन नहीं होता तो उसकी अवस्था में परिवर्तन हो जाता है। तो इस प्रकार हम इस ऊष्मा और ताप के बीच में एक ग्राफ प्लॉट करते हैं और देखते हैं कि इनमें किस ताप पर अवस्था में परिवर्तन हो रहा है।
तो आइए बच्चों, इस एक्टिविटी को करने के लिए हम एक बीकर में बर्फ के कुछ टुकड़े लेते हैं और थर्मामीटर की सहायता से इसके ताप को नोट करते जाएँगे। जैसे जैसे हम बर्फ को गर्म करेंगे, बर्फ पिघलने लगेगी और थर्मामीटर में तापमान में परिवर्तन होता दिखाई देगा। तो हम इस बर्फ की अवस्था में चेंज के साथ-साथ इस थर्मामीटर में तापमान को भी नोट करते जाएँगे और एक ग्राफ बनाएँगे जो कि ऊष्मा और ताप के बीच में होगा।
हम गर्म करते जा रहे हैं, इसका मतलब बर्फ को ऊष्मा देते जा रहे हैं। ऊष्मा धीरे धीरे ये दी गई ऊष्मा बर्फ को ठोस अवस्था से धीरे धीरे द्रव अवस्था में लाने का प्रयास करेगी। उसके बाद भी इसको यदि ऊष्मा दी जाए तो द्रव अवस्था धीरे धीरे वाष्प में बदलने लगेगी। इन तीनों अवस्थाओं के बीच में हम लगातार थर्मामीटर के तापमान को नोट करते जाएँगे और इसे ग्राफ के रूप में दर्शाते जाते हैं। हमने ये देखा कि गर्म करने पर पदार्थ का ताप बढ़ता जा रहा है। एक ताप पहुँचने पर पदार्थ की अवस्था में परिवर्तन होने लगता है। इस स्थिति में पदार्थ का ताप बढ़ना रुक जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि गर्म करने पर जो प्राप्त की गई ऊष्मा है, वो पदार्थ के ताप को बढ़ाने की जगह उसके अवस्था परिवर्तन में व्यय हो जाती है। और इसीलिए यहाँ पर हम देखें इस ग्राफ से, एक ही ताप पर इस पदार्थ की दो अवस्थाएँ मौजूद हैं। ये ठोस में भी मौजूद है और द्रव में भी मौजूद है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि गर्म करने पर प्राप्त की गई ऊष्मीय ऊर्जा पदार्थ का ताप बढ़ाने की जगह उसके अवस्था परिवर्तन में व्यय हो जाती है और इसीलिए एक ही तापमान पर हमको पदार्थ की दो अवस्थाएँ देखने को मिलती हैं। चूँकि यह दी गई अथवा पदार्थ से ली गई ऊष्मा ताप में वृद्धि के रूप में नहीं दिखाई पड़ रही, इसलिए इसे हम गुप्त ऊष्मा के नाम से जानते हैं। और ये गुप्त ऊष्मा दो प्रकार की हो सकती है। इस ग्राफ से हम देखें तो जब हम बर्फ को ऊष्मा देते जा रहे थे तो उसका ताप बढ़ते जा रहा था, लेकिन एक ऐसा ताप आया जहाँ पर पदार्थ की दो अवस्थाएँ एक साथ मौजूद थी, ठोस और द्रव, यानी कि बर्फ और पानी दोनों अवस्थाओं में पदार्थ मौजूद था। इस तापमान पर दी गई ऊष्मा केवल पदार्थ को ठोस से द्रव में परिवर्तित करने के लिए ही उपयुक्त हो रही है, इसलिए इस ऊष्मा को हम कहते हैं गलन की गुप्त ऊष्मा। फिर आगे हम ऊष्मा प्रदान करते जा रहे हैं, फिर ताप बढ़ते जा रहा है। फिर एक ऐसा ताप आता है जहाँ पर पदार्थ की दो अवस्थाएँ मौजूद हैं, द्रव और वाष्प, यानी यहाँ पर पानी और वाष्प दोनों एक साथ मौजूद हैं और इस ताप पर जो ऊष्मा दी जा रही है वो द्रव को वाष्प में बदलने के लिए उपयोग हो रही है, इसलिए इस ऊष्मा को हम कहते हैं वाष्पन की गुप्त ऊष्मा।
अब हम अगले कॉन्सेप्ट पर चर्चा करेंगे जिसे हम जल तुल्यांक कहते हैं या वाटर इक्विवेलेंट। नाम से समझ में आ रहा है वाटर इक्विवेलेंट, यानी कि यहाँ पर जल की मात्रा के ऊपर चर्चा हो रही है। अब किसी पदार्थ को हम इतनी ऊष्मा देते हैं कि उसके ताप में एक डिग्री सेल्सियस की वृद्धि हो जाए। अब हमको पानी लेना है और इसमें ऊष्मा की वही मात्रा देनी है और इसके ताप को भी एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाना है। तो जितनी पानी की मात्रा यूज होगी, सेम ऊष्मा की मात्रा लेकर एक डिग्री सेल्सियस ताप को बढ़ाने में, वह पानी की मात्रा ही जल तुल्यांक कहलाती है, वाटर इक्विवेलेंट उस पदार्थ के लिए। और मान लीजिए जो पदार्थ हमने कंसीडर किया है उसकी विशिष्ट ऊष्माधारिता हम एस से दर्शाते हैं, तो हम लिखते हैं Q बराबर एम एस डेल्टा टी। यहाँ पर पदार्थ के ताप में हम इकाई वृद्धि कर रहे हैं, एक डिग्री सेल्सियस की वृद्धि कर रहे हैं, इसलिए हम लिखेंगे Q बराबर M into S। अब हमको यही ऊष्मा की मात्रा देनी है जल की एक क्वांटिटी में, जो जल के ताप को भी एक डिग्री सेल्सियस बढ़ा दे। तो हम लिखेंगे Q बराबर, अब यहाँ पर M के स्थान पर M द्रव्यमान होता है तो हम यहाँ पर क्वांटिटी ऑफ वाटर ले रहे हैं तो हम W लिखेंगे, S के लिए वन लिखेंगे और ताप में वृद्धि यहाँ पर भी एक है, तो इस प्रकार Q बराबर हो जाएगा W। अब इन दोनों समीकरण को इक्वेट करते हैं क्योंकि दोनों तो समान ऊष्मा की मात्रा को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो W बराबर हो जाएगा M into S। M द्रव्यमान है पदार्थ का और S उसकी विशिष्ट ऊष्माधारिता, और जब विशिष्ट ऊष्माधारिता को हम द्रव्यमान से गुणा करते हैं तो जो राशि हमें प्राप्त होती है उसे हम ऊष्माधारिता के नाम से जानते हैं, हीट कैपेसिटी के नाम से जानते हैं। तो W बराबर हीट कैपेसिटी ही हो जाएगी, यानी वो उस पदार्थ की ऊष्माधारिता के आंकिक मान के बराबर ही होगा। तो इस प्रकार हमने जल तुल्यांक के कॉन्सेप्ट को भी समझ लिया। बच्चों, इस चैप्टर में बहुत सारे कॉन्सेप्ट हैं जो कि ऊष्मा से जुड़े हुए हैं और सभी कॉन्सेप्ट लगभग हमको एक जैसे ही लगते हैं और इसीलिए इनको अच्छी तरह से समझाने के लिए मैंने इन सारे कॉन्सेप्ट को दैनिक जीवन में उपयोग होने वाले उदाहरणों से जोड़कर आपको समझाने का प्रयास किया। ऐसे ही कुछ कॉन्सेप्ट पर आधारित न्यूमेरिकल क्वेश्चंस बनाते हैं ताकि आपको ये सारे कॉन्सेप्ट अच्छी तरह से समझ में आ जाए।